Hello guys, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग सब बढ़िया होंगे। तो स्टार्ट करते हैं न्यूट्रिशन में एक लास्ट लेक्चर आज का, है ना, क्या protein energy malnutrition important lecture है। यहाँ से आपसे वाइवा में क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपकी स्पॉटिंग होगी ना, आपके इमेज रखी जाएंगी कुछ, है ना, kwashiorkor, Marasmus वगैरह की इमेजेस रखी जाएंगी, पहचानना होगा कि ये क्या, कौन सा माल न्यूट्रिशन है, ठीक है। तो इस बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है आज का ये, ठीक है, प्रोटीन Energy Malnutrition. इससे पहले क्या क्या पढ़ चुके हैं हम लोग? हम लोग नाइट्रोजन बैलेंस, है ना, बैलेंस डाइट आपका, है ना, स्पेसिफिक डायनेमिक एक्शन और ये आपका बेसल मेटाबॉलिक रेट, ठीक है। तो ये कुछ लेक्चर्स होते हैं, बहुत आसान सा है न्यूट्रिशन, इतना कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है, आराम से पढ़ेंगे समझ में आ जाता है हमको, ठीक है। चलो अब मैं क्या बोल रहा हूँ, प्रोटीन Energy Malnutrition में क्या पढ़ना है, मेरी बात समझना कि इसके अंदर ना कुछ डिसीज़ आएंगी, कुछ ऐसी क्लिनिकल कंडीशंस आएंगी जिसके अंदर प्रोटीन या फिर एनर्जी, एनर्जी मतलब कि कैलोरीज, है ना, प्रोटीन Energy Malnutrition. अब माल न्यूट्रिशन क्या होता है यार, कि हमारी बॉडी में कोई भी चीज़ राइट अमाउंट में नहीं मिल पा रही है, तो उससे बॉडी में क्या दिक्कतें आती हैं, मतलब कि आपके जो फंक्शंस नहीं कर, ऑर्गन ढंग से काम नहीं कर पाते हैं, टिश्यू ढंग से काम नहीं कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि राइट अमाउंट में हमें विटामिन्स, मिनरल्स और जो भी आपके प्रोटीन, जो भी आपकी कैलोरीज, एनर्जी वगैरह सोर्स होते हैं वो आपको मिल नहीं पा रहे हैं राइट अमाउंट में, तो बोलते हैं ना माल न्यूट्रिशन, है ना, माल न्यूट्रिशन, कि यार उसको ढंग से वो चीज़ नहीं मिल पा रही है। और ये चीज़ आपको स्पेशली कहाँ देखने को मिलेगी, वैसी कंट्री जहाँ पे जो कंट्री अंडर डेवलप्ड होगी या फिर डेवलपिंग नेशन होगा, है ना, डेवलप्ड नहीं, जो पूरा डेवलप्ड हो चुका है वहाँ पे यार माल न्यूट्रिशन जैसी चीज़ें बहुत कम देखने को मिलती हैं। जो देश या तो अंडर डेवलप है या तो डेवलप हो रहा है, तो वहाँ पे आपको माल न्यूट्रिशन जैसी दिखती हैं, ठीक है। जैसे हमारा देश इंडिया भी यार अभी डेवलपिंग नेशन में आता है, है ना, डेवलपिंग, डेवलप हो रहा है धीरे धीरे, ठीक है। तो आपको माल न्यूट्रिशन ऐसे केसेस यहाँ इंडिया में देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो अब मेरी बात समझना, तो यहाँ पे टॉपिक का नाम क्या है, प्रोटीन Energy Malnutrition, ठीक है। तो ये क्या है, आपकी कुछ क्लिनिकल कंडीशन है, हम पढ़ेंगे यार इसमें मैरेस्मस पढ़ेंगे, कावश के वॉश हायोरकर पढ़ेंगे, ठीक है, जो भी प्रोनाउंसिएशन करते हो देख लेना, ठीक है। इनको हम पढ़ेंगे, उसके किसके अंदर पढ़ रहे हैं, प्रोटीन Energy Malnutrition के अंदर। तो कुछ नहीं है प्रोटीन Energy Malnutrition, एक आपकी ग्रुप ऑफ क्लिनिकल कंडीशंस है that result of किसकी, प्रोटीन की या फिर कैलोरीज की डिफिशियंसी हो गई, है ना, कैलोरीज नहीं है, प्रोटीन नहीं है, ठीक है, उसकी कुछ दिक्कतें हो जाती हैं, तो उससे कुछ क्लिनिकल कंडीशन उस बच्चे में आती हैं, है ना, उस इंडिविजुअल में आती हैं, तो उसको मैं बोलता हूँ, उस पूरे ग्रुप को बोलता हूँ प्रोटीन Energy Malnutrition. तो इसके अंदर हम दो कैटेगरीज पढ़ेंगे, इसका दो क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, एक पढ़ेंगे kwashiorkor और एक पढ़ेंगे मैरेस्मस, ठीक है, मैरेस्मस। चलो पढ़ते हैं, पहले समझते हैं यार ये जो, और इसका एक कॉम्बिनेशन भी होता है, ठीक है, ये पढ़ा दूंगा अभी आखिरी में, ठीक है।
अब इनके जो कॉज हैं कि एक्चुअली क्यों हो रहा है ये, तो यार सोशल इकोनॉमिक फैक्टर, यार पैसा नहीं है, सब कुछ नहीं है, है ना, तो वो तो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है ना। डेवलपिंग नेशन में क्यों दिक्कत आती है ये सब कुछ, बिकॉज ये खाने पीने को ढंग से नहीं मिल पा रहा है, प्रॉपर नॉलेज भी नहीं है उस तरीके से, है ना। तो वो इम्प्रॉपर विनिंग, मतलब कि एक तरीके से जो बच्चा है उसको माँ का दूध जल्दी हटवा दिया, है ना, ढंग से नहीं प्रॉपर दे पा रहे हैं उसको। एक नेक्स्ट चाइल्ड आ गया तो वो वो ले रहा है, जो पहले से बच्चा था वो ढंग से दूध नहीं पी पा रहा है माँ का, तो उसे प्रोटीन नहीं मिल पा रहा है, है ना। और ठीक है, क्रोनिक इन्फेक्शंस, माल ऑब्जॉर्प्शन, है ना, खा रहे हो बट वो एब्जॉर्ब नहीं हो, इस तरीके से मतलब ये जो कंडीशंस है ना, ये बेसिकली आपको अंडर डेवलप या डेवलपिंग नेशन में देखने को मिलती हैं, ठीक है। और इससे दिक्कत क्या क्या आ जाती है, कहीं ना कहीं आपकी क्या उसमें रिपीटेड इन्फेक्शंस होंगे, यार इम्यूनिटी कम हो जाएगी, खाना नहीं खाओगे ढंग से, है ना, तो इम्यूनिटी कम हो जाएगी, तो इन्फेक्शंस होंगे, ठीक है। आपको हाइपोग्लाइसीमिया देखने को मिले, क्यों? क्योंकि ग्लाइसीमिया माने क्या, हाइपोग्लाइसीमिया मतलब ग्लूकोज का लेवल कम हो जाएगा। भाई अब खाना नहीं खा रहे, कैलोरीज नहीं है आपकी बॉडी में, तो ग्लूकोज नहीं बन पाएगा, ग्लूकोज नहीं है आपकी बॉडी में, है ना, तो कहीं ना कहीं हाइपोग्लाइसीमिया, हीट नहीं बन पाएगी, हाइपोथर्मिया, डिहाइड्रेशन, पानी है ना कमी रहेगी, शॉक पढ़ा होगा आपने फिजियोलॉजी में, हाइपोवोलेमिक शॉक, है ना, तो शॉक वगैरह भी इस बॉडी सफ़र करे। कॉम्प्लिकेशंस है ये जो हो सकती हैं, विटामिन एंड मिनरल डिफिशियंसी जो हम पढ़ते हैं ना, विटामिन ए नहीं होगा तो क्या, तो सब इसके अंदर दिखने को मिलेंगे। तो ये मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे क्या बोल रहा हूँ, माल न्यूट्रिशन के अंदर मैं बोलूँगा कि आप प्रोटीन की दिक्कत है, मैं बोलूँगा कैलोरीज की दिक्कत है, है ना, एनर्जी की दिक्कत है, बट कहीं ना कहीं साथ में आप विटामिन्स भी नहीं होंगे, साथ में मिनरल्स भी नहीं होंगी, है ना, तो उन सब की कॉम्प्लिकेशन साथ में आती हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्रोटीन नहीं है, प्रोटीन नहीं है तो यार समझ रहे हो ना, साथ में मिनरल्स और विटामिन्स भी नहीं है उस इंडिविजुअल में, ठीक है, माल न्यूट्रिशन है पूरा, ठीक है। चलो, तो एक छोटी सी बातें थी जो, लेकिन टॉपिक है ना जो अब स्टार्ट कर रहे हैं हम, क्या पहले हम पढ़ते हैं kwashiorkor, ठीक है। चलो, इसमें क्या होता है, इसमें क्या होता है, वो जो बच्चा है, वो जो बच्चा है वो प्री स्कूल यानी कि एक साल से पाँच साल के बीच का है, ठीक है, और उसके अंदर, उसकी बॉडी के अंदर सीवियर प्रोटीन डिफिशियंसी है, उसकी बॉडी में प्रोटीन नहीं है, है ना, सीवियर प्रोटीन डिफिशियंसी है, कैलोरीज एडिक्वेट है, जितनी होनी चाहिए उतनी है, ठीक है, ठीक है, है ना। तो ये सब क्यों होता है पहले वो समझते हैं। तो kwashiorkor का मतलब क्या है, सिकनेस, एक second, sickness the older child gets when the next child is born, मतलब जो पहले बच्चा जन्म हुआ वो बीमार पड़ जाएगा, क्योंकि जो जो छोटा बच्चा आया है ना, वो क्या कर रहा है, मदर के, मदर का मिल्क फीड कर रहा है, तो जो पहले से बच्चा था उसको अब अल्टरनेट ढूंढना पड़ रहा है, उसे ढंग से खाना नहीं मिल पा रहा, ढंग से प्रोटीन नहीं मिल पा रहा है, मदर की, मदर की वीनिंग कर दी, मतलब कि मदर मिल्क फीड हटा दिया गया, ठीक है। समझ में आ रहा है क्या मैं क्या बोल रहा हूँ? तो ये इसलिए होता है, ठीक है।
अब क्लिनिकल सिम्टम्स जो बहुत ज़रूरी हैं वो हमें समझने के करके, ठीक है, चलो समझते हैं, ठीक है। क्लिनिकल फीचर्स देखते हैं हम लोग, क्लिनिकल सिम्टम्स देखते हैं। तो जो मेन क्या है, मेन क्या है, ये एनोरेक्सिया मतलब भूख ना लगना है ना, कम खाना, इस तरीके से अभी देखेंगे। लेकिन जो मेन क्या है वो है सीवियर एडिमा, कि मतलब इसके हाथ पैर जो है फूले फूले नजर आएंगे, है ना। अब वो क्यों हो रहा है वो समझना, बस यही समझना है कि इसमें एडिमा होता है और जो नेक्स्ट वाला पढ़ेंगे मैरेस्मस उसमें एडिमा नहीं होता है, तो रीज़न क्या है वो बस समझना है, बाकी सब तो बहुत आसान है, ठीक है। चलो समझो अब मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं क्या बोल रहा हूँ कि इस दिक्कत क्या है, kwashiorkor में क्या दिक्कत है, प्रोटीन की डिफिशियंसी है, प्रोटीन नहीं है, प्रोटीन नहीं है, ठीक है। तो जो आपके जो ब्लड में, ये मान लो ब्लड है, ब्लड वेसल में ब्लड है, ठीक है, ये मान लो कोई मसल है और ये मान लो कोई लीवर है, ये मान लो कोई लीवर है, ठीक है, ये मान लो कोई लीवर है। अब मैंने क्या बोला, ये मान लो एक अमीनो एसिड है, अमीनो एसिड है। अब बॉडी में क्या है, बॉडी में क्या है, प्रोटीन की कमी है। तो मसल्स बोलेंगी भाई ब्लड अपना अमीनो एसिड मुझे दे दो, मुझे बनानी है प्रोटीन, क्योंकि कमी है प्रोटीन की। तो ये अमीनो एसिड कहाँ चला जाएगा, कहाँ चला जाएगा, मसल्स के पास, मसल्स के पास, और क्या बन जाएगा जाके बताओ, प्रोटीन। ये सब हार्मोन की वजह से होता है, बिकॉज इस केस में क्या बन जाता है, इंसुलिन का लेवल बढ़ जाता है, कॉर्टिसोल का लेवल कम हो जाता है। बट अभी के लिए समझो सिंपल क्या बोल रहा हूँ मैं आपसे, अमीनो एसिड ब्लड से कहाँ चला गया, मसल्स के अंदर, और क्या बन गया, प्रोटीन, प्रोटीन बन रहा है, ठीक है। थोड़ा बहुत जो भी अमीनो एसिड था वो प्रोटीन बन रहा है, ठीक है। जिस वजह से क्या हो रहा है, ये अमीनो एसिड कहाँ नहीं जा पा रहा, लीवर में नहीं जा पा रहा है, मतलब लीवर में नहीं जा पा रहा है, बिकॉज रिक्वायरमेंट कहाँ सब सब जा रहा है, सब कहाँ जा रहा है, मसल्स में, मसल्स में, ठीक है। तो लीवर में नहीं जा पा रहा है इतना, तो लीवर में नहीं जा पा रहा है, तो लीवर के अंदर एक चीज़ बनती है एल्ब्यूमिन, एल्ब्यूमिन, वो नहीं बन पाएगा। आप बोलोगे क्यों नहीं बन पा रहा भाई, क्यों नहीं बन पा रहा, बिकॉज अमीनो एसिड क्या है, बहुत कम है उस इंडिविजुअल में, बहुत कम है, और जो थोड़ा बहुत अमीनो एसिड था वो मसल्स ने अपना थोड़ा बहुत प्रोटीन बनाने की कोशिश करी, है ना, तो प्रोटीन बन गया। और अमीनो एसिड तो अब है नहीं बहुत ज़्यादा, तो ये लीवर में नहीं जा पाएगा, जिस वजह से एल्ब्यूमिन नहीं बन पाएगा। अब क्या हुआ, अब क्या हुआ, एल्ब्यूमिन का लेवल कम हो गया ब्लड में, एल्ब्यूमिन कम क्योंकि बन ही नहीं रहा है, लीवर में एल्ब्यूमिन नहीं बन पा रहा है। तो अब क्या होता है, ये मान लो एक ब्लड वेसल है और ये सेल है, ये सेल है, ठीक है। अब क्या हुआ, यहाँ पे एल्ब्यूमिन का लेवल कम हो गया, एल्ब्यूमिन का लेवल कम हो गया, है ना। तो इसका मतलब, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, पानी की कंसंट्रेशन बढ़ गई, हाई कंसंट्रेशन ऑफ फ्लूइड, वो बढ़ गया। आप बोलोगे इसका मतलब क्या है यार, सिंपल सी बात समझो कि एक गिलास है उसमें चीनी है, मैंने चीनी कम कर दी तो आपको मीठा मतलब जो एक तरीके से जो पानी वाला स्वाद है वो बढ़ जाएगा ना। तो वो सिंपल सी बात है कि ब्लड में, ब्लड में एल्ब्यूमिन मैंने कम कर दी, कम क्यों हुई मैंने बता दिया है ना, कम क्यों हुई मैंने बता दिया। अब एल्ब्यूमिन कम हुआ तो वहाँ पे जो पानी की कंसंट्रेशन वगैरह थी वो बढ़ गई, तो पानी क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा। आपको इतना लिखना नहीं होता है, आपको सिंपल लिखना है सीवियर एडीमिया, एडीमा, है ना। और आप सबको पूछो तो क्या आप लिखोगे, हाइपो एल्ब्यूमिनिया, एल्ब्यूमिन कम हो जाता है इसमें, ठीक है ना, सिंपल सी बात है। ऐसा भी समझ सकते हैं ना, प्रोटीन नहीं है, प्रोटीन नहीं है तो एल्ब्यूमिन कैसे बनेगा, एल्ब्यूमिन कैसे बनेगा, है ना, एल्ब्यूमिन नहीं बनेगा, ठीक है, समझ सकते हैं इस तरीके से भी। तो ये क्या हुआ, इस वजह से क्या होता है, एडिमा हो जाता है, क्योंकि जो ब्लड ब्लड वेसल्स के अंदर का फ्लूइड है वो बाहर निकल जाता है। क्यों? क्योंकि एल्ब्यूमिन कम है। ऑस्मेटिक इफेक्ट लिख दोगे, आंसर ठीक माना जाएगा आपका, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए आपको। हाई कंसंट्रेशन, लो कंसंट्रेशन नहीं है तो बता देना, मैं एक छोटी सी वीडियो बना के समझा दूंगा कि पानी का मूवमेंट कैसे होता है, ठीक है ना। हाई प्रेशर से लो प्रेशर, हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन, बता देना बस मेरे को, ठीक है। इसी वजह से क्या होता है, उस बच्चे का जो फेस है वो फूला फूला नजर आता है, बिकॉज क्यों, एडिमा है यार, एडिमा है तो मून फेस है ना। स्किन एंड हेयर भी ख़राब, डीपिगमेंटेड होते हैं। और फैटी लीवर, फैटी लीवर क्यों? क्योंकि लीवर के अंदर आपका एक और चीज़ है लिपोप्रोटीन, वो भी नहीं बन पा रहा है, लिपोप्रोटीन नहीं बन पा रहा है। अब आप बोलोगे ये क्या काम करता है, ये क्या काम करता है, ये आपके जो क्या बोल सकते हैं लीवर में जो फैट होता है ना उसको मूव करता है, उसको मूव करता है, बाहर मूव करता है। तो ये नहीं बन पा रहा तो लीवर का जो फैट है वो मूव नहीं कर पाएगा, तो फैटी लीवर हो जाएगा। अब जब फैटी लीवर हो गया, मतलब लीवर एकदम बढ़ गया है ना, तो क्या हो जाएगा, एब्डोमेन भी फूलेगा। तो एब्डोमेन क्यों फूल रहा है, because of fatty liver, because of fatty liver. तो आप उस बच्चे को समझ सकते हो ना कैसा वो क्या होगा, है ना। तो भूख नहीं लगेगी उसको। और जो मेन इंपॉर्टेंट क्या है, मेन इंपॉर्टेंट क्या है, सीवियर एडीमा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और उस वजह से उसका जो फेस है वो मून फेस लगेगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्लिनिकल फीचर इंपॉर्टेंट क्या है, फैटी लीवर। और फैटी लीवर की वजह से क्या हो रहा है, डिस्टेड एब्डोमन। और फैटी लीवर क्यों हो रहा है बताओ, बिकॉज लीवर के अंदर, लीवर के अंदर लिपोप्रोटीन नहीं बन रहा है, लिपोप्रोटीन नहीं बन पा रहा है, नहीं बन पा रहा है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट मैंने समझाया आपको, कुछ क्लिनिकल सिम्टम्स बताए मैंने आपको, पेपर में आएगा केस बन के, सिंपल दे देंगे, एक बच्चा आया ओपीडी में, है ना, और आपका सिंपल बोल देंगे उसमें कि सीवियर एडिमा है, उसमें मून फेस है, तो आप पहचान लोगे, आप बोलोगे यार ये बीमारी है, ये बीमारी है, है ना, बस डायग्नोस हो गया। बस आपको ये दो या तीन पॉइंट समझने होते हैं, है ना। उसका आपके प्रैक्टिकल में एक फ़ोटो रखी जाएगी, उसमें अगर एक, एक इंडिविजुअल का पेट बाहर निकला हुआ है, डिस्टेड एब्डोमेन है, तो आप बोलोगे वो kwashiorkor है, ठीक है ना। अभी देखेंगे। अब आते हैं मेरेस्मस। तो मेरेस्मस यार एम से क्या लग रहा है, एम से मासूम, मासूम मतलब एक साल से छोटे बच्चे हैं ना, ऐसे याद कर लो, ठीक है।
इसमें आपकी कैलोरीज नहीं होती हैं, मतलब एनर्जी की बहुत दिक्कत है, ठीक है। तो ये भी क्यों हो रहा है, ये हो रहा है क्यों, आपका जो इन्फेंट है उसको हमने ब्रेस्ट मिल्क से हटा दिया और उसे कुछ ख़राब सा कुछ दे रहे हैं, मतलब जिसके अंदर आपकी कैलोरीज ना प्रोटीन कुछ भी नहीं है इस तरीके से, है ना, तो बेकार चीज़ दे रहे हैं, मतलब एक सिंपल माँ का दूध नहीं मिल रहा है बच्चे को, ठीक है, जल्दी हटा लिया, ठीक है, छोटा बच्चा था वो। अब करेक्टरिस्टाइड बाय बाय, अब इम्पोर्टेंट क्या है भाई, बच्चे को दूध वगैरह नहीं मिल रहा, कैलोरीज तो ग्रोथ तो रिटार्ड होगी होगी, ठीक है ना। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है, एडिमा नहीं होगा, एडिमा नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, मेरी बात समझो, मेरी बात समझो। इस बार क्या है, मसल में प्रोटीन तो बराबर है, मसल में प्रोटीन बराबर है, क्या नहीं है, ग्लूकोज वगैरह नहीं है, कैलोरीज वगैरह नहीं है, ठीक है ना, एनर्जी नहीं है। तो जो मसल का प्रोटीन है वो टूटेगा, अमीनो एसिड जाएगा ब्लड में, ये कहाँ है, ब्लड में, और ये अमीनो एसिड कहाँ जाएगा, लीवर के पास, और क्या बन जाएंगे इस बार, एल्ब्यूमिन बन जाएगा। मतलब इस बार प्रोटीन की दिक्कत तो नहीं है ना यार, मैरेस्मस में प्रोटीन की इतनी दिक्कत तो नहीं है, है ना, तो आपको जो एल्ब्यूमिन है वो बन जाएगा, तो आपको एडिमा नहीं देखने को मिलेगा। भाई यहाँ पे एडिमा क्यों आ रहा था, बिकॉज यहाँ पे आपका एल्ब्यूमिन नहीं बन पा रहा था, एल्ब्यूमिन की मात्रा कम हो गई थी। अगर मैं बताऊँ कितनी हो गई थी, zero point five to two gram per decilitre इतनी हो गई थी, कम हो गई थी, है ना। बट यहाँ पे क्या रहेगी, दो ग्राम पर डेसीलीटर से ज़्यादा रहेगी एल्ब्यूमिन, तो यहाँ पे एडिमा नहीं देखने को मिलेगा। हाँ, मसल वेस्टिंग दिखेगी, क्यों भाई, क्यों दिखेगी, बिकॉज यार खा ग्लूकोज है नहीं, carbohydrate है नहीं, तो उसने अपना एनर्जी कहाँ से मिलेगी, फैट से, तो फैट को तोड़ देंगे, सारा फैट ख़त्म कर देंगे, तो मसल्स वेस्टिंग वगैरह देखने को मिलेगी हमको। और जो उस बच्चे का मुंह कैसे दिखेगा आपको, ओल्ड मैन फेस, क्यों, क्योंकि जो उसका जितना भी बकल फैट था, आ, बकल फैट था वो सब हट गया। बकल फैट क्यों हट गया, बिकॉज यार एनर्जी चाहिए, एनर्जी, एनर्जी का सोर्स carbohydrate वो तो है नहीं, फैट, फैट ख़त्म करने लगे तो बच्चे का मुंह एकदम, उसका एकदम बक्कल फैट हट जाएगा और वो ओल्ड मैन फेस लगेगा। तो कैसे याद करें, मैरेस्मस मासूम बच्चा, बच्चे का चेहरा ओल्ड, ओल्ड मैन फेस, ठीक है। और इसका जो एब्डोमेन है वो कैसा है, श्रंकन, क्योंकि वही ना फैट वगैरह बिल्कुल भी नहीं है उसके अंदर अब, क्योंकि यहाँ पे एब्डोमेन क्यों फूला था, बिकॉज फैटी लीवर, तो यहाँ पे कोई लीवर में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और ड्राई स्किन वगैरह देखने को मिलती है। क्लिनिकल फीचर फिर आ जाओ जो इंपॉर्टेंट वाले हैं, जिनसे क्लिनिकल क्वेश्चन बनेगा। एडिमा नहीं देखने को मिल रही, एडिमा नहीं है, ठीक है। आपका जो, आपको जो मसल वेस्टिंग है, बच्चा छोटा है, एक साल से कम, ठीक है, तो आपको ये कुछ फीचर्स दिखेंगे, एडिमा नहीं और ओल्ड मैन फेस। तो ये एक दो और तीन, ये तीन फीचर देखने को मिलेंगे आपको जो इंपॉर्टेंट आप डायग्नोस मतलब बता सकते हो। क्वेश्चन पेपर आएगा ना तो आपको ये तीन फीचर ज़रूर होंगे, ठीक है। अभी क्या है ना, मैं कुछ समय बाद स्टार्ट करूँगा कुछ क्लिनिकल वाला, है ना, कि केस लेके आऊँगा फिर समझाऊंगा, बिकॉज वो इंपॉर्टेंट अभी मैं स्टार्ट नहीं कर सकता हूँ, बिकॉज कुछ चैप्टर की नॉलेज होनी चाहिए, है ना, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे। वैसे हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया है कुछ एक डेढ़ महीने में, है ना, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ मुझे स्टार्ट करे चैनल को, ठीक है, बट हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया और आने वाले एक महीने में हम 80% Biochemistry ख़त्म हो जाएगी, कुछ 10% 20% बचेगी, है ना, वो भी हम अप्रैल एंड तक कर लेंगे, ठीक है। तो जो हमने आज पढ़ा है वो क्या है, प्रोटीन Energy Malnutrition एक इंपॉर्टेंट टॉपिक था, अच्छा टॉपिक था, आसान टॉपिक था, है ना, दो दो पॉइंट देखने हैं हमको, बाकी कुछ भी नहीं है इसमें, ठीक है, आसान है। तो यहाँ पे अगर मैं लिखूँ स्टार्टिंग में kwashiorkor किसकी वजह से हो रही थी बताओ, आप बोलोगे यहाँ पे क्या नहीं था, प्रोटीन नहीं था, प्रोटीन नहीं था। यहाँ पे क्या नहीं था, कैलोरीज नहीं थी, है ना, यहाँ पे क्या होगा, दोनों, मतलब ये भी और ये भी दोनों नहीं है, है ना, दोनों नहीं है, ठीक है। तो आपका ये हो गया। अब हमने ख़त्म कर लिया, आई होप समझ में आया होगा आपको। कोई भी डाउट हो प्लीज़ बताया करो, प्लीज़ बताया करो, प्लीज़ बताया करो, ठीक है। चलिए, थैंक यू, बाय।